Hello everyone 100 days challenge की 16 वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है और हम सीख रहे हैं कटोरी ब्लाउज़ और ये हमारा है कटोरी ब्लाउज़ का सेकंड पार्ट। फ़र्स्ट पार्ट में हमने सीखा था मेज़रमेंट लेना और अब उस मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग हम कटिंग करेंगे। तो कटिंग करने से पहले मैंने आपको बताया था कि पहले हम ड्राफ्टिंग कटिंग करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी इस वीडियो को। कटोरी ब्लाउज़ के बैक पार्ट के लिए हम यूज़ करने वाले हैं इन दोनों स्केल को। अगर आप मेरा ये ब्लाउज़ कोर्स कर रहे हैं तो आपके पास ये दोनों स्केल होने चाहिए, फ्रेंच कर्व स्केल और एक हमारे पास ट्रेंगल शेपर। तो ये दोनों स्केल का हमें ज़रूरत पड़ेगा पूरा ब्लाउज़ कटिंग करने में। सबसे पहले मैंने लिया है ये ड्राफ्टिंग के लिए फैब्रिक। तो फैब्रिक के ऊपर ही हम ड्राफ्टिंग कटिंग करेंगे और आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप ड्राफ्टिंग कटिंग करते हैं तो आपका ड्राफ्टिंग में कोई भी मार्जिन नहीं होता। तो ये मेरा फोल्ड वाला साइड है। कटोरी ब्लाउज हम बना रहे हैं फ्रंट से ओपन और फोल्ड वाली साइड से आपको बैक पार्ट कटिंग करना है। मेरा जो मेज़रमेंट है वो मैं आपको एक बार और बता देती हूँ कि किस मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग हम कटोरी ब्लाउज़ बनाने वाले हैं। Shoulder 13 inch, front cross 12.5 inch, armhole 16 inch, upper bust 34, bust size 36, shoulder to waist length 15.5 और एपेक्स पॉइंट हमारा 10.5, under bust this is most important 13.5। अगर आप कटोरी ब्लाउज़ बना रहे हैं तो आपके पास ये वाला मेज़रमेंट होना बहुत ज़रूरी है अंडर बस्ट, क्योंकि यही हमारा बेल्ट को मैनेज करेगा। वेस्ट हमारा रेडी होगा 29.5 इंच। तो इसी मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग अब हम बैक पार्ट कटिंग करने जा रहे हैं और मैं इस बार आपको फुल बैक पार्ट कटिंग करना बताऊंगी, मतलब फुल डीप। इसमें हम आपको सिर्फ डेढ़ से दो इंच की पट्टी रखेंगे बैक पार्ट में, ठीक है, और बाकी फुल हमारा ब्रॉड होगा, फुल डीप होगा। इस तरीके से हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। कटोरी ब्लाउज़ में आप कटोरी ब्लाउज़ के साथ साथ डीप नेक ब्लाउज़ भी सीख जाएंगे। यहाँ से आपको सबसे पहले स्ट्रेट लाइन बनाना है और वो होगा आपका फैब्रिक को इक्वल करने के लिए। अगर आप फुल डीप नेक भी बनाते हैं तो भी आपको वन आधे इंच से और वन इंच तक शोल्डर डाउन करना होता है। तो यहाँ पर मैं शोल्डर डाउन कर रही हूँ पॉइंट सेवन फाइव। उसके बाद मैंने दोनों पॉइंट पर स्ट्रेट लाइन बनाना है।
नीचे वाली लाइन से आपको लेना है जो भी आपका शोल्डर है। तो देखिए यहाँ पर हमारा शोल्डर का साइज़ मैंने आपको बताया है थर्टीन इंच है, उसका हम लेंगे हाफ, तो six point five inch, six point five inch पे मार्क करेंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मैंने कोई भी शोल्डर में माइनस नहीं किया, जो भी मेरा शोल्डर है वो मैंने सिक्स पॉइंट फाइव ले लिया है। अब उसके बाद नीचे वाली लाइन पे ही मैंने जो भी मेरा साइज़ है, जैसे मेरा साइज़ है थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स डिवाइडेड बाय फोर, और यहाँ पर मैं लूजिंग नहीं ले रही हूँ। जब भी आप कोई भी फुल ब्रॉड नेक बनाते हैं ना, या फुल डीप बनाते हैं, तो लूजिंग उसी में इंक्लूड हो जाता है, क्योंकि हमारा बैक से नेक थोड़ा सा फैल जाता है, ब्रॉड हो जाता है, तो लूजिंग उसी में प्लस हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने लिया है नाइन इंच, और नाइन इंच के साथ साथ मैंने आपको बताया है कि <clears throat> अच्छा, अभी ये वाला मेथड मैंने आपको नहीं बताया है। इस मेथड से अगर आप इस मेथड का यूज़ करते हैं आर्मोल को निकालने के लिए, तो आपका जो इससे पहले वाला ब्लाउज़, जो इससे पहला जो हमने ब्लाउज़ बनाया है उसमें मैंने ये मेथड यूज़ नहीं किया, ठीक है। ये मेथड आर्मोल निकालने का दूसरा है, तो ये बहुत अच्छा मेथड है। इस मेथड से अगर आप अपना आर्मोल निकालते हैं तो आपका आर्मोल कभी भी छोटा नहीं होगा और कभी भी बड़ा नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपने लिया है शोल्डर डिवाइडेड बाय टू, उसके बाद इसी लाइन पे हमने ले लिया है जो भी आपका बर्स्ट साइज है डिवाइडेड बाय फोर, तो यहाँ पर हमारा नाइन इंच आ गया है। उसके बाद हमने यहाँ पर लिया पॉइंट सेवन फाइव इंच, और ये जो दोनों हमारे गैप है, मतलब यहाँ से यहाँ तक का जो गैप है ये मेरा आ गया है वन पॉइंट सेवन फाइव। तो इस वन पॉइंट सेवन फाइव को मैं ऊपर निकाल दे रही हूँ। ऊपर निकालने के बाद हम यहाँ पर जो भी आपका आर्मोल का साइज़ है उसका आधा ले लेंगे, यानी कि हाफ। तो मैं यहाँ पर एट इंच पे मार्क कर रही हूँ। उसके बाद आप एट इंच पे स्ट्रेट लाइन बना देंगे, और जो आपने यहाँ पर लिया है सिक्स पॉइंट फाइव वो सेम आपको यहाँ पे लेना है सिक्स पॉइंट फाइव। उसके बाद आपका जो बर्स्ट साइज़ है वो आपको डिवाइडेड बाय फोर करके ले लेना है, और इन दोनों पॉइंट को आप स्ट्रेट लाइन से मिला देंगे। उसी के साथ आप शोल्डर डाउन करेंगे। शोल्डर डाउन आपको करना बहुत ज़रूरी है, चाहे आप डीप नेक भी बना रहे हैं, ठीक है। अब आपको इस पूरी लाइन का लेना है सेंटर, तो ये सिक्स इंच का सेंटर हमारा थ्री इंच, और अब इस पॉइंट को इस पॉइंट से आपको मिलाना है। उसके लिए फ्रेंच कर्व स्केल ही यूज़ करेंगे आप। दोनों पॉइंट को मिलाते हुए आपको ऐसे शेप डाल देना है।
देखिए, अब हमें यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस नापना है, मेज़रमेंट टेप से नापेंगे और हमारा प्रॉपर आर्मोल उतना ही आना चाहिए जितना हमने लिया था। तो हमारा यहाँ पे आर्मोल आ रहा है एट इंच। तो हम कहाँ से नाप रहे हैं? हम यहीं से नापेंगे जहाँ पर हम स्टिचिंग लगाएंगे। ये हमारा स्टिचिंग वाला लाइन है, क्योंकि हम आर्मोल में एक्स्ट्रा नहीं लेंगे पार्ट, डीप नेक बना रहे हैं इसीलिए, ठीक है। और यहाँ पे भी हमें एक्स्ट्रा नहीं लेना है, ये हमारा स्टिचिंग का मार्क है। सिर्फ हमें कहाँ पे एक्स्ट्रा लेना होगा, साइड में। अब देखिए यहाँ से आपको इस पॉइंट से लेंथ लेना है अपने ब्लाउज़ का। फ्रंट वाले पार्ट में हमारा लेंथ होगा 15.5 और यहाँ पे आपको वन इंच कम करना है। एज यूजुअल जैसे हम करते हैं, कभी भी आप कोई भी ब्लाउज़ बनाते हैं तो आपको ऐसे ही मार्क करना है, स्ट्रेट लाइन बनाना है। मेरा वेस्ट साइज़ कितना है, twenty nine and half, twenty nine point five. तो इसके अकॉर्डिंग हमारा जो वेस्ट पॉइंट है वो सेवन पॉइंट मतलब फाइव से एक लाइन कम आएगा। और इसमें आपको बैक में प्लेट भी डालना है वन इंच, तो हम यहाँ पे वन इंच और प्लस कर देंगे तो हमारा आ जाएगा eight point five, eight point five में एक लाइन कम, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक आपको स्ट्रेट लाइन से मिला देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे प्लेट का मार्किंग करना है, बैक में जो हम प्लेट डालेंगे उसका। देखिए वेस्ट पॉइंट आपको ऐसे ही निकालना है, अभी मैं आपको निकाल के भी दिखा देती हूँ कैसे आपको निकालना होता है। जैसे मेरा आया है 29.5, तो इसको मुझे डिवाइड करना है फोर से, तो यहाँ पर मेरा आ गया है 7.37, यानी कि 7.5 में एक लाइन ज़्यादा। उसके बाद आपको वन इंच एक्स्ट्रा लेना है, तो हमारा यहाँ पे आ जाएगा 8.5 में एक लाइन ज़्यादा। और दोनों पॉइंट को आपको ऐसे मिलाना है। अब प्लेट के लिए आपको क्या करना है, इस पूरी लाइन का सेंटर लेना है और ऊपर से आपको एपेक्स पॉइंट का लेंथ लेकर उसमें वन इंच माइनस करना है, यानी कि 9.5 आपका आ जाएगा और दोनों पॉइंट को आपको ऐसे मिलाना है। अब देखिए आपको यहाँ पर हाफ हाफ इंच लेना है दोनों साइड से, यहाँ पे भी हाफ इंच लेना है, यहाँ पे भी हाफ इंच लेना है और दोनों पॉइंट को ऐसे मिला देना है।
स्ट्रेट लाइन बना देंगे नीचे। वैसे हमें इसका ज़रूरत नहीं है, हम ये नहीं लेंगे, हमें सिर्फ इसी का नीड है, तो यही वाला पॉइंट हमें लेना है। और ये पॉइंट हमारा ज़्यादा क्यों आया है, देखिए यहाँ पे आ रहा है हमारा एट इंच के अराउंड। अब मैं जब भी यहाँ पे प्लेट डालूंगी इस तरह से, प्लेट डालते ही ये वाला पार्ट थोड़ा नीचे हो जाएगा, तो इसलिए मुझे क्या करना है, हाफ इंच ऊपर मार्क करना है ऐसे, और दोनों पॉइंट को ऐसे मिला देना है। लेकिन हमारा फ्रंट वाला पार्ट जो बेल्ट हम अटैच करेंगे उसके लिए हमने अपना ब्लाउज़ का लेंथ बढ़ाया है। वैसे मेरा जो ब्लाउज़ का लेंथ है वो 15.5 है, 15.5 है, लेकिन एक्यूरेट मेरा जो ब्लाउज़ का लेंथ है फिक्स लेंथ वो मेरा 14 है। बट मेरा जो बेल्ट वाला ब्लाउज़ है उसकी वजह से मुझे बेल्ट को थोड़ा बड़ा शो करना है, इसीलिए मैंने अपना ब्लाउज़ का लेंथ बड़ा रखा है। ऐसा नहीं है कि आप अपना ब्लाउज़ का लेंथ बड़ा रखें, आप छोटा भी रख सकते हैं, उससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। बस ये रहेगा कि आपका जो बेल्ट का साइज़ है वो थोड़ा छोटा आएगा, लेकिन मुझे वो छोटा नहीं चाहिए, इसीलिए मैंने ब्लाउज़ का लेंथ बड़ा रखा है। आप अपना ब्लाउज़ का लेंथ अपने साइज़ के अकॉर्डिंग रखेंगे। अब देखिए बैक पार्ट को कहाँ से कटिंग करना है, स्ट्रेट, मैं सीधा ही स्ट्रेट करूँगी, यहाँ से ऊपर नहीं जाऊँ जाऊँगी, और यहाँ पे हम ऐसे करेंगे, निशान के ऊपर से ही कटिंग करना है। तो इस तरह से हमें बैक पार्ट को कटिंग करना है। ये हमारा बैक पार्ट कटिंग हो गया है। तो ये था हमारा ब्लाउज का बैक पार्ट। ये सिर्फ हमारा ड्राफ्टिंग है, अभी मेन फैब्रिक हमने कटिंग नहीं किया है। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको फ्रंट पार्ट की ड्राफ्टिंग बताएंगे। और हाँ, अगर आप हमारा ऑनलाइन या offline अपकमिंग कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पे आप हमें कॉल और कांटेक्ट कर सकते हो, क्योंकि नेक्स्ट मंथ से हमारा offline भी बैच स्टार्ट होने जा रहा है, जिसमें हम आपको सिक्स ब्लाउज सिखाएंगे। सिक्स ब्लाउज में हमारे बहुत सारे पैटर्न भी हैं, बहुत सारे साइजेस में हम आपको सिखाने वाले हैं। हर एक टॉपिक हम बहुत ही नीट एंड क्लीन आपको एक्सप्लेन करने वाले हैं, बहुत डीपली हम सिखाने वाले हैं offline में, और इंडिया के हर एक कोने से हमारे पास स्टूडेंट आएंगे। तो अगर आप भी हमारे offline कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। स्क्रीन पर नंबर दिया हुआ है, इन नंबर पे कॉल कीजिए, कांटेक्ट कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको मेरा सिखाया हुआ मेथड कैसा लगा। बहुत नया मेथड है, यूनिक है, डिफरेंट है। I hope कि आपको अच्छा लगेगा। और हाँ, अगर आप आ, हमारा ऑनलाइन बैच भी स्टार्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। हमारे एवरी मंथ नए बैच चलते हैं, एवरी मंथ हमारा नया टॉपिक होता है और फीस भी बहुत रीजनेबल है हमारी ऑनलाइन क्लास का, 2000 per month online, ठीक है। तो अगर आप हमारे कोर्सेज ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।